आ, दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English babu पर और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक नई स्टोरी लेकर। और दोस्तों आज की जो स्टोरी मैं आपके लिए लेकर आया हूँ ये बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। और अगर मैं कहूँ कि ये आ, मेरी सबसे जो पसंदीदा कहानी है उनमें से ये एक कहानी है, क्योंकि व्यक्तिगत तौर पर पर्सनली ये स्टोरी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। और इसका कारण ये भी है कि ये जो हमारी कहानी है ना सिर्फ ये एक तरह से एक बहुत अच्छी एक सीख देने वाली है, उसके अलावा कहीं ना कहीं आपके दिल को छुएगी, क्योंकि जो कहानी इस तरह की है कि एज ए ह्यूमन बीइंग हर व्यक्ति में इमोशंस होते हैं और इस कहानी को सुनने के बाद कहीं ना कहीं आपको भी बहुत ज़्यादा इमोशनल होना पड़ेगा, क्योंकि कहानी कुछ इस तरह की है। और उसके अलावा कहानी के एंड में बहुत अच्छी हमें सीख भी मिलेगी। तो चलिए दोस्तों आज की इस कहानी को हम शुरू करते हैं और सबसे पहले कहानी का टाइटल देखते हैं। कहानी का टाइटल है the friendly mongoose. क्या मतलब हुआ दोस्तों? फ्रेंडली का मतलब होता है मित्र जैसा, दोस्त जैसा, दोस्ताना या कह सकते हैं बहुत ही मिलनसार। और मंगूस का मतलब होता है नेवला। तो इसका क्या मतलब हुआ? The friendly mongoose मतलब कि मिलनसार नेवला या कह सकते हैं दोस्त नेवला। तो दोस्तों ये आज की इस कहानी का टाइटल है, शीर्षक है। और जैसा मैंने आपको बताया कहानी बहुत ही अच्छी कहानी है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है आप इसे बिल्कुल ध्यान से सुनें और आज की इस स्टोरी में आपको बहुत सारे नए English के word meaning सीखने को मिलेंगे, उसके अलावा उनकी करेक्ट प्रोनाउंसिएशन के बारे में पता चलेगा और जो इसका grammar का स्ट्रक्चर है उसे बिल्कुल ही डिटेल में कवर करेंगे। तो दोस्तों यदि आपको आज के स्टोरी में कोई भी नया वर्ड या फिर नया स्ट्रक्चर देखने को मिले तो आप उसे नोट भी ज़रूर करें। तो चलिए आज की इस कहानी को हम शुरू करते हैं। Once a farmer and his wife lived in a village with their small son. क्या मतलब हुआ दोस्तों? आज की ये जो हमारी कहानी है ये पास्ट में है और पास्ट और पास्ट इंडेफिनिट में है। और जब हम कोई भी पास्ट इंडेफिनिट में वाक्य बनाते हैं, जब हम कोई भी ऐसा वाक्य हो जो कि पास्ट इंडेफिनिट में और अफर्मेटिव हो, तो वहाँ वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। तो ये जो हमारा वाक्य है ये भी पास्ट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य है। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? वंस एक बार, अ फार्मर एक किसान, एंड his wife और उसकी पत्नी, लिव्ड रहते थे, इन अ विलेज एक गांव में, विद their small सन अपने छोटे बेटे के साथ। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि एक बार एक किसान और उसकी पत्नी एक गांव अपने छोटे बेटे के साथ एक गांव में रहते थे। They loved him very much. क्या मतलब हुआ दोस्तों? लव का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा किसी से प्रेम करना, प्यार करना, और ये भी हमारे ये जो हमारा वाक्य है ये पास्ट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य है, जहाँ पर सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया गया है। और दोस्तों दे का मतलब होता है वे या वे लोग। जब वाक्य में एक से अधिक लोग होते हैं तो वहाँ पर दे का प्रयोग किया जाता है, जो कि एक प्लूरल नाउन है। तो क्या मतलब हुआ इस लाइन का? They loved him very much, मतलब वह उसे बहुत प्यार किया करते थे, बहुत उसे बहुत प्यार करते थे। We must have a pet, क्या मतलब हुआ दोस्तों? ये जो वाक्य है ये इस वाक्य में मस्ट का प्रयोग किया गया और साथ में हैव का प्रयोग किया गया है, जो कि पजेसिव के लिए किया जाता है। और मस्ट का प्रयोग जब किया जाता है जब हम बहुत किसी भी वाक्य में बहुत ही आवश्यक सलाह देना चाहते हों। तो इस लाइन का क्या अर्थ हुआ कि we must have a pet, मतलब हमारे पास अवश्य ही एक पालतू पशु होना चाहिए। पेट का मतलब होता है कोई भी पालतू पशु, पालतू जानवर, ऐसे कुत्ते बिल्ली वगैरह जो हम घरों में पालते हैं उसे पेट कहा जाता है। तो उन्होंने क्या कहा कि we must have a pet, हमारे पास अवश्य ही एक पालतू पशु होना चाहिए। The farmer said to his wife one day, मतलब कि एक दिन आ, किसान ने अपनी पत्नी से कहा। चलिए आगे देखिए। When our son grows up he will need a companion, क्या मतलब हुआ दोस्तों? ये जो हमारा वाक्य है ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य है, जहाँ पर यदि सब्जेक्ट सिंगुलर नाउन होता है तो वर्ब की फिफ्थ फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। तो क्या मतलब हुआ? When our son grows up, मतलब जब हमारा बेटा बड़ा होता है, ही विल नीड, उसे ज़रूरत होगी अ कंपेनियन, एक साथी की। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? उसने क्या कहा कि जब हमारा बेटा बड़ा हो जाएगा तब उसे एक साथी की ज़रूरत होगी। This pet will be our son's companion. दोस्तों यहाँ सन के बाद एपेस्ट्रोफी एस का प्रयोग किया गया है, जिसका मतलब होता है का के की। जब हम किसी के साथ कुछ जोड़ना चाहते हैं तो वहाँ पर एपेस्ट्रोफी एस का प्रयोग किया जाता है आ, उस कुछ भी जोड़ने के लिए, और साथ में जो भी नाउन एडजेक्टिव हो उसको लगा दिया जाता है। तो कंपेनियन मतलब साथी, सन। तो इस पूरी लाइन का क्या अर्थ हुआ? This pet will be our son's companion, मतलब ये जो पेट है, ये जो पालतू पशु है, ये हमारा, वो हमारे दोस्त का साथी होगा। His wife liked the idea, जो उसकी पत्नी थी उसे ये जो विचार था वो अच्छा लगा, उसे पसंद आया। चलिए आगे देखिए। One evening the farmer brought with him a tiny mongoose, क्या मतलब हुआ दोस्तों? ये भी हमारा पास्ट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य है और ये ब्रिंग की सेकंड फॉर्म है। B R I N G, bring का मतलब होता है लाना, और आप इसे नोट कर सकते हैं ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है और ये हमारी सेकंड फॉर्म है क्योंकि ये हमारा पास्ट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य है और इसे ब्रॉट पढ़ा जाता है। चलिए मतलब देख लेते हैं इसका। वन इवनिंग मतलब एक शाम, द फार्मर जो किसान था, ब्रॉट विद हिम वो अपने साथ ले आया, अ टाइनी मतलब एक छोटा मंगूस, एक छोटा नेवला ले आया। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि एक शाम किसान अपने साथ एक छोटा नेवला ले आया। इट्स अ बेबी मंगूस, मतलब ये एक छोटा या कह सकते हैं ये एक शिशु <clears throat> नेवला है।
सेड his wife, उसकी पत्नी ने कहा, but will soon be fully grown, but will soon be fully grown. Fully grown का मतलब होता है पूरी तरीके से बढ़ जाना। तो उसने क्या कहा, बट will soon मतलब लेकिन जल्दी ही, will soon be fully grown, ये पूरी तरह बढ़ जाएगा, बड़ा हो जाएगा। He will be a friend to our son, ये, ये हमारे बेटे का दोस्त होगा। चलिए आगे देखिए, Both the baby and the mongoose grew. क्या मतलब हुआ दोस्तों? G R O W, grow का मतलब होता है आयु का बढ़ना, बढ़ना, बढ़ने को ग्रो कहते हैं, और ये सेकंड फॉर्म है। बोथ मतलब दोनों, तो क्या मतलब हुआ? बोथ मतलब कि दोनों, द बेबी बच्चा, एंड द मंगूस और नेवला, ग्रू बड़े हो गए। इन फाइव और सिक्स मंथ्स मतलब कि पाँच या छः महीनों में, the mongoose had grown to its full size. क्या मतलब हुआ दोस्तों? देखिए इस वाक्य में हैड के साथ थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया गया है, ये ग्रो की थर्ड फॉर्म है ग्रोन। तो आपको ये चीज़ हमेशा याद रखनी है कि जब हम पास्ट, पास्ट परफेक्ट का कोई भी वाक्य बनाते हैं, पास्ट परफेक्ट का मतलब होता है जब पास्ट में ऐसा वाक्य बनाया जाए जहाँ पर किसी क्रिया का पूरा होना पाया जाता है, इस तरह का वाक्य पास्ट परफेक्ट का वाक्य कहलाता है। और जब हम पास्ट परफेक्ट में कोई भी वाक्य बनाते हैं तो वहाँ पर हेड का प्रयोग किया जाता है हेल्पिंग वर्ब के रूप में, और उसके अलावा वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। तो आप इस चीज़ को बहुत अच्छे से नोट कर लीजिए कि पास्ट परफेक्ट में आपको हेड का प्रयोग करना होगा हेल्पिंग वर्ब के रूप में, और साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी होगी। तो ये हमारी थर्ड फॉर्म है ग्रोन। तो इस लाइन का क्या अर्थ हुआ? इन फाइव और सिक्स मंथ्स मतलब पाँच या छः महीनों में, the mongoose had grown to its full size, जो मंगूज था, नेवला था, वो अपने आ, पूरी तरह से बड़ा हो चुका था। Had grown to its full size मतलब अपने पूरे साइज में वो बड़ा हो चुका था। अ लवली एनिमल मतलब एक बहुत प्यारा सा पशु, with two shining black eyes, दो चमकती हुई काली आंखों के साथ, and a bushy tail, bushy का मतलब हो गया बहुत ही ज़्यादा बालों वाली, और बहुत ही ज़्यादा बालों वाली पूंछ के साथ। चलिए आगे देखिए। और दोस्तों आपने मंगूस जो है नेवले को ज़रूर देखा होगा, बहुत ही प्यारा सा लगता भी है वो। चलिए आगे देखते हैं। The farmer's son was still a baby in the cradle. क्या मतलब हुआ दोस्तों? क्रेडल का मतलब होता है पालना, जिस <clears throat> जिसमें छोटे बच्चों को रखा जाता है, सुलाया जाता है, रखा जाता है, उसे पालना कहते हैं हिंदी में, और उसे ही English में क्रेडल कहा जाता है। तो आप इस वर्ड को नोट कर सकते हैं। तो इस लाइन का क्या अर्थ हुआ? द फार्मर्स सन, जो किसान का बेटा था, वॉज स्टिल अ बेबी। दोस्तों S T I double L, still का मतलब होता है अभी भी या फिर फिर भी। तो आप इस वर्ड के मीनिंग को भी नोट कर लीजिए। स्टिल का मतलब होता है अभी भी या फिर भी, और यहाँ पर इसका मतलब है अभी भी। <clears throat> तो इस क्या मतलब हुआ कि the farmer son was still a baby in the cradle, जो किसान का बेटा था वो अभी भी एक बच्चा था। इन the cradle मतलब कि पालने में, स्लीपिंग मतलब जो सोता था, एंड क्राइंग ऑल्टरनेटिवली और जो रोता था ऑल्टरनेटिवली रुक रुक कर वो रोता था। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। One day the farmer's wife wanted to go to the market. क्या मतलब हुआ दोस्तों, ये जो हमारा वाक्य है ये भी पास्ट एंड डेफिनेट का अफर्मेटिव वाक्य है, लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज़ पर ध्यान देना है कि इस वाक्य के अंदर दो वर्ब का प्रयोग करके वाक्य को बनाया गया है। देखिए जो इसमें पहली वर्ब है ये वांट मतलब चाहना, और ये सेकंड फॉर्म है, उसके बाद टू लगा के अगली वर्ब को जोड़ा गया। तो आपको ये चीज़ हमेशा याद रखनी है कि जब आप कोई भी ऐसा वाक्य बनाते हैं जहाँ पर दो वर्ब का प्रयोग किया जाना है तो जो पहली वर्ब है उसको आपको टेल सेंटेंस के अकॉर्डिंगली यूज़ करना है। ये पास्ट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य है तो सेकंड फॉर्म का यूज़ किया गया है। उसके बाद आपको टू लगाना है और टू के बाद हमेशा ही वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। तो आप इस चीज़ को हमेशा याद रखें कि जब आप दूसरी वर्ब का प्रयोग करेंगे तो उससे पहले आपको टू लगाना होगा और टू के बाद हमेशा ही वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। चलिए इसका मतलब देख लेते हैं। और वांट का मतलब चाहना होता है, तो इस पूरी लाइन का क्या अर्थ हुआ, वन डे एक दिन, द फार्मर्स वाइफ मतलब कि जो किसान की पत्नी थी, wanted to go to the market मतलब किसान की पत्नी बाजार जाना चाहती थी। चलिए आगे देखिए, शी फेड द बेबी, और ये फीड की सेकंड फॉर्म है, आप इसे नोट कर लीजिए। F double E D feed मतलब होता है खिलाना, खिलाना पिलाना उसे फीड कहते हैं, और ये सेकंड फॉर्म है। शी फेड द बेबी मतलब उसने बेबी को, बच्चे को खिला पिला दिया। And rocked him to sleep. दोस्तों रॉक्ड हिम टू स्लीप का मतलब हुआ जब बच्चे को थपथपा के सुलाया जाता है। अक्सर आपने इस क्रिया को देखा होगा कि जो छोटे बच्चे हैं उनको थपथपा के सुलाया जाता है, हिला डुला के थपथपा के, उसे रॉक कहा जाता है। वैसे रॉक का मतलब हिलाना भी होता है, और जब बच्चों को सुलाया जाता है तो इसी तरह से थपकी देकर या फिर उनको हिला डुला के थपथपा के सुलाया जाता है तो उसे रॉक कहा जाता है। तो इसका क्या मतलब हुआ, शी फेड द बेबी, उसने बच्चे को खिलाया पिलाया, and rocked him to sleep, और उसको आ, मतलब थपथपा कर सुला दिया, इन his little cradle, उसके छोटे से आ, पालने में। चलिए आगे देखिए, Picking up the basket she said to her husband. क्या मतलब हुआ, पिक का मतलब उठाना और ये फोर्थ होम में पिकिंग का मतलब पिकिंग अप द बास्केट, टोकरी को उठाते हुए, she said to her husband, उसने अपने पति से कहा, I am off to the bazaar, मतलब कि मैं बाज़ार जा रही हूँ। द बेबी इज़ स्लीपिंग. दोस्तों ये जो हमारा वाक्य है ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस का वाक्य है। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस का मतलब होता है जब हम कोई भी वर्तमान में ऐसा वाक्य बनाते हैं जहां हम ये शो करते हैं कि कोई क्रिया हो रही है, चल रही है, तो इस तरह का वाक्य प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस का वाक्य कहलाता है, जहां वाक्य की टेल पर रहा है, रही है, रहे हैं जैसे शब्द आते हैं।
और उसके अंदर is M R का प्रयोग किया जाता है हेल्पिंग वर्ब के रूप में, साथ में वर्ब की फोर्थ फॉर्म लगाई जाती है। तो इस लाइन का क्या अर्थ हुआ? The baby is sleeping, जो बेबी है, बच्चा है, वो सो रहा है। Keep an eye on him, keep an eye का मतलब होता है नज़र रखना, keep an eye on him मतलब उस पर नज़र रखना। तो दोस्तों इसे आपको समझ में आ ही गया होगा, जो किसान की पत्नी थी उसने अपने पति से कहा कि भाई मैं बाज़ार जा रही हूँ और जो बच्चा है वो सो रहा है और आप उस पर नज़र रखना। फ्रैंकली मतलब कि frankly I don't like to leave the child alone with the mongoose. उसने क्या कहा? फ्रैंकली, फ्रैंकली का मतलब होता है बिना किसी छल कपट के किसी बात को बिल्कुल ही आसानी से कह देना, बिना बिना कुछ भी छुपाए, उसे फ्रैंकली कहा जाता है। तो उसने कहा, क्या कहा कि frankly I don't like to leave the child, मतलब मुझे बच्चे को छोड़कर जाना पसंद नहीं है, अकेले छोड़कर जाना पसंद नहीं है, विद the mongoose, नेवले के साथ। चलिए आगे देखिए। You need not be afraid said the farmer. किसान ने क्या कहा कि you not you need not be afraid, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, आपको डरने की आवश्यकता नहीं है। The mongoose is a friendly animal, जो मंगूस है, जो नेवला है, इज़ अ फ्रेंडली एनिमल, वो एक uh, मतलब कि फ्रेंडली एनिमल है, मतलब कि वो एक तरह का मित्र पशु है, या कह सकते हैं एक बहुत ही अच्छे मिलनसार जो पशु है, पशु होता है, क्या कौन होता है? Mongoose. It's as sweet as our baby, वो उतना ही मतलब कि स्वीट है, मतलब अच्छा है, प्यारा है जितना हमारा बच्चा। And they are the best of friends, और वो सबसे अच्छे दोस्त हैं, you know, तुम जानती हो। चलिए आगे देखिए। The wife went away, जो पत्नी थी वो चली गई। And the farmer having nothing to do in the house, और जो आ, किसान था उसके पास घर में करने के लिए कुछ भी नहीं था। डिसाइडेड टू गो आउट, और उसने फैसला किया बाहर जाने का। And take a look at his fields, और उसने फैसला किया कि वो बाहर जाएगा और एक और जो उसके खेत हैं उस पर एक वो नज़र मारेगा, मतलब वहाँ जाके एक बार उनको देखेगा। Not far away, जो ज़्यादा दूर नहीं थे। आगे देखिए, he ran into some friends on the way. क्या मतलब हुआ? रैन इनटू का मतलब होता है किसी से मुलाकात हो जाना। He ran into some friends on the way मतलब रास्ते में उसकी कुछ दोस्तों से मुलाकात हो गई। वे बैक मतलब जब वो घर वापस आ रहा था उस रास्ते पर उसकी कुछ दोस्तों से मुलाकात हो गई। And did not return for quite some time, और वो काफ़ी लंबे समय तक घर वापस नहीं लौटा। चलिए आगे देखिए। The farmer's wife finished her shopping and came back home with a basket full of groceries. क्या मतलब हुआ? और दोस्तों ये भी हमारा पूरा का पूरा पास्ट इंडेफिनिट का ही अफर्मेटिव वाक्य है, इसका मतलब देख लेते हैं। और ये कम की सेकंड फॉर्म में केम, जिसका मतलब होता है आना।
और फिनिश का मतलब किसी चीज़ को ख़त्म कर देना, समाप्त कर देना। The farmer's wife finished her shopping, मतलब जो पत, किसान की पत्नी थी उसने अपनी जो शॉपिंग थी, मतलब जो ख़रीदारी की जो उसकी प्रक्रिया थी वो उसने ख़त्म की। एंड केम बैक होम, और वो घर वापस आ गई with a basket full of groceries, मतलब एक जो ग्रोसरीज होती है, जो किराने का जो सामान होता है घरेलू, आ, उसकी आ, मतलब कि उसको लेकर बास्केट फुल मतलब कि टोकरी से, जो किराने का जो सामान था उसकी टोकरी लेकर, मतलब उससे किराने के सामान से भरी हुई टोकरी लेकर वो घर वापस आ गई। She saw the mongoose, और दोस्तों ये सी की सेकंड फॉर्म है, सी मतलब देखना, सॉ मतलब देखा। She saw the mongoose, उसने नेवले को देखा, सिटिंग आउटसाइड, जो कि बाहर बैठा हुआ है, एज जैसे कि इफ़ वेटिंग फॉर हर, जैसे कि वो उसका इंतज़ार कर रहा हो। चलिए आगे देखिए। On seeing her, on seeing her मतलब उसको देखकर, ही ran to welcome her, और ये रन की सेकंड फॉर्म है, he ran to welcome her मतलब वह उसके uh, स्वागत करने के लिए भागा। एज वॉज कस्टमरी, कस्टमरी का मतलब होता है कि रिवाज के रूप में, एज वॉज कस्टमरी मतलब जैसा रिवाज था, रिवाज के रूप में आ, होता है वैसे ही वो आ, मतलब भागा उसका स्वागत करने के लिए। The farmer's wife took one look at the mongoose, और ये सेकंड फॉर्म है, टेक की second form took. The farmer's wife took one look at the mongoose, जो किसान की पत्नी थी उसने एक नज़र डाली किस पर, नेवले पर, एंड स्क्रीम्ड, और वो चिल्लाई, स्क्रीम मतलब चिल्लाना और सेकंड फॉर्म और वो चिल्लाई, चीखी, चीखना चिल्लाने को स्क्रीम कहते हैं, एंड स्क्रीम्ड और वो चीखी। ब्लड मतलब खून, she cried वो रोई और चिल्लाई। The face and paws of the mongoose were smeared with blood, क्या मतलब हुआ कि जो चेहरा था और जो उसके पंजे थे किसके, ऑफ the mongoose नेवले के, वर स्मियर्ड विद ब्लड, वो खून से सने हुए थे। चलिए आगे देखिए। You wicked animal, wicked का मतलब है धूर्त, मतलब कि तुम धूर्त पशु जानवर। You have killed my baby, आप तुमने मेरे बच्चे को मार दिया है। She screamed hysterically, hysterically का मतलब होता है बार बार जो चीज़ करी करी जाए उसे हिस्टेरिकली कहा जाता है। जब अक्सर व्यक्ति गुस्से में होता है या फिर थोड़ा सा भावना में बह जाता है और किसी बात को जब वो बार बार कहता है तो उसे हिस्टेरिकली कहा जाता है, जो कि एक एडवर्ब है। तो क्या मतलब हुआ, she screamed hysterically मतलब वह चिल्लाई, बार बार वो चिल्लाई। She was blind with rage, rage का मतलब होता है गुस्सा, आवेश, आक्रोश। She was blind with rage, और वो बिल्कुल अंधी हो गई गुस्से में। And with all her strength, मतलब और उसने अपनी पूरी ताकत से brought down the heavy basket full of groceries, उसने uh, मतलब कि जो भारी वजन वाली जो बास्केट थी, टोकरी थी, जो कि भरी हुई थी किराने के सामान से।
On the blood smeared mongoose, उस खून से सने हुए मंगूस पर उसने मार दी, मतलब कि गिरा दी। एंड रैन इनसाइड, और वो अंदर दौड़ी। टू द चाइल्ड्स क्रेडल, बच्चे की पालकी की, पालकी के तरफ, जो उसका पालना था उसकी तरफ। चलिए आगे देखिए। The baby was fast asleep, जो बच्चा था वो बहुत ही गहरी नींद में सोया हुआ था। फास्ट अस्लीप का मतलब होता है गहरी नींद में सोना, तो क्या अर्थ हुआ कि जो बच्चा था वो गहरी नींद में सोया हुआ था। But on the, uh, uh, on the floor, लेकिन, uh, फर्श पर, ले अ ब्लैक स्नेक, लेकिन एक जो काला सांप है वो पड़ा हुआ था। ले मतलब पड़ा हुआ होना। टॉर्न, जो कि, अ, ये टीयर की थर्ड फॉर्म है, टॉर्न साथ में एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है फटना, जो कि फटा हुआ था। एंड ब्लीडिंग, और वो उसका खून बह रहा था। इन अ फ्लैश मतलब कि तुरंत ही, she realised, उसे महसूस हुआ। रियलाइज का मतलब था महसूस होना, और ये सेकंड फॉर्म है। इन ए फ्लैश मतलब कि तुरंत ही, she realised उसे महसूस हुआ, what had happened कि क्या हुआ था। She ran out looking for the mongoose, और ये रन की सेकंड फॉर्म है। She ran out looking for the mongoose, वो मंगूस को देखने के लिए बाहर दौड़ी। चलिए आगे देखिए। ओ you saved my child, तुमने मेरे बच्चे को बचाया। You killed the snake, तुमने सांप को मार दिया। What have I done, मैंने क्या किया। She cried, वह चिल्लाई। टचिंग द मंगूस मतलब कि नेवले को छूती हुई। हु ले डेड, जो कि मरा हुआ पड़ा था। एंड स्टिल, और बिल्कुल, अ, स्थिर पड़ा था। मतलब स्टिल का मतलब होता है बिना हिले डुले, बिना हिले डुले जो मरा पड़ा था। Unaware of her sobbing, sobbing का मतलब होता है सिसकना, जो कि अनअवेयर था मतलब उसे, अ, बिल्कुल उस मतलब कि अनभिज्ञ था, अ, उसे इस चीज़ के बारे में पता नहीं था। ऑफ हर सोबिंग, उसके सिसकने के बारे में। जाहिर सी बात है वो जो नेवला था तो मर चुका था, जिसकी वजह से वो जो किसान की पत्नी थी वो रो रही थी, लेकिन वो उसको नहीं सुन पा रहा था। चलिए आगे देखिए। The farmer's wife, जो किसान की पत्नी थी, हु हैड एक्टेड हेस्टिली। दोस्तों हेस्टिली का मतलब होता है बहुत ही जल्दबाजी में, जो किसान की पत्नी थी जिसने बहुत ही जल्दबाजी में एक्ट किया था, काम किया था, एंड रैशली, और बहुत ही खतरनाक ढंग से, stared long at the dead mongoose, वो घूरती रही किसे, अ, काफ़ी देर तक घूरती रही, किसको घूरती रही, एट द डेड मंगूस, मरे हुए, अ, <clears throat> नेवले को। Then फिर she heard the baby crying, फिर उसने बच्चे के रोने की आवाज़ को सुना। वाइपिंग हर टीयर्स, अपने आंसुओं को पोंछते हुए, she went in to feed him, वह उसे खिलाने के लिए चली गई। चलिए और दोस्तों आज ये कहानी सुनाने के बाद मैं भी थोड़ा सा इमोशनल हो गया हूँ। अ, कहानी बहुत ही अच्छी थी, और जैसा हमने इस कहानी के अंदर देखा वो जो प्यारा सा नेवला था, अ, जो कि, अ, किसान और उसकी पत्नी ने, अ, उसको रखा था अपने बच्चे के पास उसके दोस्त के तौर पर, जब ये बड़ा हो जाएंगे तो वो दोनों अच्छे दोस्त बनेंगे। अ, और जो नेवला था वो अपना फ़र्ज़ पूरी तरह निभा रहा था। जब किसान की पत्नी बा, बाहर गई बाज़ार सब्ज़ी वगैरह लाने और एक सांप वहाँ पर आया तो मंगूस ने उसको मार दिया, लेकिन गलतफहमी की वजह से किसान की पत्नी को ऐसा लगा कि शायद इस नेवले ने उसके बच्चे को मार दिया है और और इसी गलतफहमी या कह सकते हैं एक जल्दबाजी में उसने गलत फैसला लिया और उसने गुस्से में उस नेवले को मार दिया। और दोस्तों अंत में आपने देखा, अंत में कहानी का सच ये निकला कि असल में वो जो मंगूस था वो किसी की जान लेने वाला नहीं था, बल्कि वो तो किसी की जान बचाने वाला था। अंत में उसे ही अपनी जान को गंवाना पड़ा किसी की मूर्खता के कारण। तो दोस्तों आज की जो कहानी है बहुत ही अच्छी कहानी है, मैं उम्मीद करता हूँ आपको ज़रूर अच्छी है लगी होगी। और ये कहानी जो है वो हम सबके लिए एक बहुत अच्छा संदेश भी देती है कि कभी भी जल्दबाजी में कोई फ़ैसला नहीं लेना चाहिए, क्योंकि अक्सर जल्दबाजी में जो लिए गए फ़ैसले होते हैं वो ना सिर्फ दूसरों के लिए गलत हो सकते हैं, कई बार वो हमारे लिए भी बहुत गलत होते हैं और फिर उन चीज़ों को सही नहीं किया जा सकता है। जैसा हमने इस कहानी के अंदर देखा कि जो किसान की पत्नी थी उसने गुस्से में वो जो आ, उसके पास जो टोकरी थी जो कि भरी हुई थी सामान से, उसने उसको मंगूस के ऊपर मारा और मंगूस मर गया। लेकिन जब उसे इस चीज़ का रियलाइज़ हुआ कि उससे गलती हो गई, लेकिन उसके बाद वो अपनी गलती को नहीं सुधार सकती थी क्योंकि मंगूस जो था मर चुका था। तो दोस्तों इस कहानी का ये भी एक बहुत अच्छा संदेश है कि हमें कभी भी कोई भी काम, कोई भी निर्णय जल्दबाजी में नहीं लेना चाहिए। पहले हमें सारे फैक्ट्स देख लेने चाहिए, तभी कोई निर्णय लेना चाहिए। बिल्कुल ठंडे मन से, बिल्कुल शांत मन से निर्णयों को लेना चाहिए। तो दोस्तों ये आज की एक छोटी सी कहानी थी और मैं उम्मीद करता हूँ कहानी आपको अच्छी लगी होगी। और यदि आपको मेरे मेरा पढ़ाने का तरीका भी आपको अच्छा लगा हो तो आपसे रिक्वेस्ट है आप वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और उन लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें जो English सीखना चाहते हैं, ताकि उन लोगों को भी इस तरह के Translation से बेनिफिट मिले। और आज की कहानी के बारे में यदि आपकी राय, जो भी राय हो, और यदि कहानी में कहानी ने सच में आपके दिल को छुआ हो तो दोस्तों कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। आज की इस कहानी के लिए मैं आपसे स्पेशली रिक्वेस्ट करूँगा कि आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि जो कहानी है वो आपको कैसी लगी और क्या इस कहानी ने वाकई में आपके दिल को छुआ या नहीं छुआ, जो भी है आप मुझे कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। यहाँ तक सुनने के लिए thank you so much, have a nice day and bye.